यहां पढ़ेंगे factors affecting the resistance of a conductor तो कौन-कुन से यहां पर factors affect करते हैं resistance of a conductor को यहां पर पहला बूला गया length of the conductor तो पहला जो है हमारा resistance जो होता है directly proportional to the length of the wire होता है अगर यहां पर wire की length बढ़ेगी तो यहां पर क्या होगा? resistance हमारा क्या होगा? increase होगा अगर wire की length यहाँ पर घटेगी तो resistance हमारा क्या होगा कम होगा तो मतलब एक चीज यहाँ पर बढ़ रही है तो दूसरी चीज भी बढ़ेगी अगर यहाँ पर एक चीज यहाँ पर length of the wire घट रहा है तो यहाँ पर resistance भी यहाँ पर क्या होगा decrease होगा second point है हमारा यहाँ पर area of cross section of the conductor तो यहाँ पर मोटे पतले की बात हो रही है अगर यहाँ पर कोई wire मोटा है तो वहाँ पर क्या effect पड़ रहा है अगर वहाँ पर पतला है तो क्या effect पड़ेगा तो area जो cross section होता है वो हमारा inversely proportional होदा है resistance के तो यहाँ पर अगर कोई पतला wire है तो आपर क्या होगा resistance यहाँ पर कम हो रहा है तोелей ग्रेंचेंस क्या होगा कॉपर वायर होता है उसका नेचर अलग है और जो हमारा निक्रोम वायर होता है जो हम प्रेस में यूज़ करते हैं या हीटिंग जो हीटिंग एलिमेंट्स में यूज़ करते हैं वह हमारा अलग नेचर ओफ मटेरियल का होता है इसलिए हाँ पर बोला है नेचर ओफ दा मटेर heater में और प्रेस में काम आते हैं second यहां पर fourth point है sorry वो हमारे क्या बोला गया temperature of the conductor तो temperature of the conductor पर कैसे काम करेंगे जैसे कि मैंने यहां पर बता यह जो Nichorum wire होता है वो क्या होता है highly जो ते है electricity को consume करते हैं जिसने यहां पर heating बढ़ती है तो यहां पर क्या होता है यह अलग काम कर रहा है यहां पर heat बढ़ा रहा है तो increase with temperature यहां पर temperature बढ़ेगा तो यहां पर क्या होगा heat भी बढ़ेगी और temperature घटेगा तो यहां पर conductor में क्या होगी heat भी कम होगी तो यह चीज में हुआ पर ध्यान रखना ठीक है अब हम बढ़ते ह आपने नेक्ट पॉन की तरह